नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के इन दो जिलों को सरकार ने किया अलर्ट, पुलिस पर हमला करने वालों पर नामजद प्राथमिकी होगी दर्ज। Bihar Board Inter की प्रैक्टिकल परीक्षा में हुआ बड़ा बदलाव, शिक्षक नियोजन को लेकर विभाग ने जारी की गाइडलाइन। शराबबंदी के मामलों से Patna HighCourt हुआ परेशान। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar Board Inter की प्रैक्टिकल परीक्षा में हुआ बड़ा बदलाव। Bihar Board इंटरमीडिएट की परीक्षा में इस साल बड़ा बदलाव किया गया है। इसके तहत प्रैक्टिकल की परीक्षा में बदलाव किया गया, जिसके तहत प्रायोगिक परीक्षा का अंक स्टेप वाइज निर्धारित किया जाएगा। बताते चले कि इसको लेकर Bihar Board ने सभी इंटर स्कूलों को निर्देश दे दिया है। 20 जनवरी को प्रैक्टिकल परीक्षा खत्म होने के बाद 25 जनवरी तक इसका मूल्यांकन हो जाएगा। आपको बता दें कि नए नियम स्टेप वाइज मार्किंग के तहत स्कूलों के प्राचार्य जिला शिक्षा पदाधिकारी को प्रायोगिक परीक्षा का अंक भेजेंगे, जिसके बाद जिला शिक्षा अधिकारी अपने दूत के माध्यम से Bihar Board को रिजल्ट भेजेंगे। राज्य के दर्जन भर कॉलेज को मिलने वाली अनुदान राशि पर लग सकता है ग्रहण। Bihar में कई कॉलेज की नैक वैधता समाप्त हो गई है, जिसके बाद उन्हें मिलने वाली अनुदान राशि पर रोक लग सकती है, जिससे उन महाविद्यालयों में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को नई असुविधाओं का सामना करना पड़ सकता है। दरअसल ये सभी कॉलेज मुजफ्फरपुर स्थित बीआरए Bihar विश्वविद्यालय से जुड़े हैं। जानकारी के अनुसार बीआरए Bihar विश्वविद्यालय समेत इससे जुड़े दर्जन भर अंगीभूत कॉलेजों की नैक मूल्यांकन की वैधता समाप्त हो गई है। इनमें से यूनिवर्सिटी समेत नौ कॉलेज की वैधता पिछले साल ही खत्म हो गई थी, जबकि दो महाविद्यालयों की वैधता फरवरी में खत्म हो जाएगी। बताते चले कि इनमें से कुछ कॉलेजों में बिना पूरी तैयारी के ही नैक को सेल्फ स्टडी रिपोर्ट भेज दी थी, जिसे नैक ने खारिज करके पहले कर्मियों को दूर करने का पहले कमियों को दूर करने का निर्देश दिया था। Bihar के इन दो जिलों को सरकार ने किया अलर्ट। राज्य में तीसरी लहर दिन प्रतिदिन अपना कहर दिखा रही है। सबसे ज्यादा केस पटना जिले से आ रहे हैं। हालांकि पटना के अलावा भी दो और जिले हैं जिनको लेकर सरकार की चिंताएं बढ़ती जा रही है और वहां भी अब विशेष निगरानी रखी जाने वाली है। आपको बता दें उन दो जिलों का नाम है मुंगेर और मुजफ्फरपुर। जी हां, बीते दिन के पिछले 24 घंटे के आधार पर मुंगेर और मुजफ्फरपुर की स्थिति चिंताजनक है। यहां बढ़ते मामलों को देखते हुए बीते दिन सीएमजी की बैठक में मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने इन जिलों के डीएम को सतर्कता बढ़ाने का निर्देश दिया। इस दौरान राज्य में कई नए प्रतिबंध लागू नहीं करने पर भी सहमति बनी है। साथ ही कहा गया है कि पहले से लागू प्रतिबंधों को ही कड़ाई से पालन करवाया जाए। इसके साथ ही भीड़ भाड़ वाले जगहों पर मास्क की जांच के लिए विशेष अधिकारियों वाली टीम भी लगाने की बात कही गई। मैट्रिक और इंटर बोर्ड परीक्षा देने वालों को वैक्सीन लगाना किया गया अनिवार्य। अगले महीने होने वाले Bihar Board Inter और मैट्रिक की परीक्षा में शामिल होने वाले छात्र छात्राओं को कोरोना रोधी वैक्सीन लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। इसके तहत 15 से 18 उम्र सीमा वाले सभी किशोरों को अनिवार्य रूप से टीका लगाना होगा। इसके तहत 26 जनवरी से किशोरों के लिए विशेष अभियान के साथ टीकाकरण भी होगा। साथ ही साथ स्वास्थ्य विभाग की तरफ से सभी जिलों के डीएम और सिविल सर्जन को पत्र भेजकर कहा गया है कि हर हाल में प्राथमिकता के साथ 15 से 18 की उम्र वाले बच्चों को टीका लगाया जाए। आपको बताते चले कि Bihar Board के साथ ही CBSE और आईसीएसई बोर्ड परीक्षाओं में शामिल होने वाले छात्रों को भी टीका लगाना सुनिश्चित करने को कहा गया है।
राज्य के चौदह हजार से ज्यादा लोगों पर मास्क नहीं पहनने को लेकर हुई कार्रवाई। अगर आप भी बिना मास्क पहने घर से निकल जाते हैं तो सावधान हो जाए, आप पर कार्रवाई भी हो सकती है, क्योंकि Bihar में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए अब सड़कों पर विशेष अभियान चलाकर चेकिंग की जा रही है। इसके तहत बिना मास्क पहने हुए लोगों पर कार्रवाई की जा रही है। आपको बताते चले कि सरकार द्वारा तीन दिनों तक विशेष अभियान चलाकर कोरोना प्रतिबंधों का सख्ती से पालन कराया जा रहा है, जिसके तहत बीते दिन अभियान के दूसरे दिन में राज्य भर से चौदह हजार नौ सौ बीस लोगों को बगैर मास्क के पकड़ा गया और उन पर कार्रवाई की गई। इतना ही नहीं, चार सौ इक्यासी वाहनों को भी जब्त किया गया। इस दौरान सभी तरह के नियमों का उल्लंघन करने के आरोप में सात दशमलव चार छह लाख रुपए जुर्माने के तौर पर वसूला गया। Bihar में home isolation वाले मरीजों की इस ऐप से हो रही है निगरानी। राज्य में home isolation पर रह रहे करीब हजारों मरीज की निगरानी हिट कोविड ऐप के माध्यम से शुरू हो गई है। इसके तहत बीते दिन से ही हिट कोविड ऐप के क्रियान्वयन को शुरू कर दिया गया है। ऐप के माध्यम से निगरानी के बाद भी अगर आवश्यकता पड़ी तो फिर मरीज को डेडिकेटेड कोविड हेल्थ सेंटर या फिर कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल में भर्ती करवाया जाएगा। बताते चले कि कोरोना की दूसरी लहर में करीब एक दशमलव पांच लाख संक्रमितों की तब निगरानी की गई थी और इससे काफी मदद भी मिली थी। वहीं अब तीसरी लहर में home isolation वाले मरीजों की अधिक संख्या को देखते हुए इसे फिर से शुरू कर दिया गया है। Bihar वासियों को अभी नहीं मिलेगी ठंड से राहत। इन दिनों Bihar में ठंड और बारिश का मिला-जुला समीकरण लोगों को परेशान कर रहा है। मौसमी सिस्टम देश के कई समुद्री इलाकों में चक्रवातों के सक्रिय होने के कारण बन रहे हैं, जिसके कारण Bihar समेत अन्य कई राज्यों में बारिश के आसार बन रहे हैं। इसको लेकर भारत मौसम विज्ञान विभाग ने अलर्ट जारी किया है, जिसके तहत अगले तीन दिनों के दौरान सुबह और रात के समय में घना कोहरा छाए रहने के साथ ही कनकनी बढ़ने की संभावना है। हालांकि इस दौरान बारिश से थोड़ी राहत जरूर मिल सकती है। आईएमडी ने यह भी कहा है कि अगले तीन दिनों के दौरान पूर्वी भारत में न्यूनतम तापमान में कोई महत्वपूर्ण बदलाव नहीं होगा और उसके बाद दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट होगी। अब TV के जरिए होगी सरकारी स्कूलों के बच्चों की पढ़ाई। Bihar में कोरोना की तीसरी लहर ने एक बार फिर से बच्चों की पढ़ाई पर ग्रहण लगा दिया है। खास करके राज्यों के तमाम सरकारी स्कूलों के बंद होने से वहां के बच्चों की पढ़ाई बुरी तरह प्रभावित हो रही है। इस मुद्दे को Bihar सरकार गंभीरता से ले रही है, जिसके तहत शिक्षा विभाग ने TV के जरिए बच्चों की पढ़ाई जारी रखने की बात कही है। इसके तहत सत्रह जनवरी से एक बार फिर से डीडी Bihar पर बच्चों की पढ़ाई शुरू करने की व्यवस्था की गई है। साथ ही सभी स्कूलों को निर्देश दिया गया है कि वो डिजी लॉकर के तहत पढ़ाई शुरू करे और जिन बच्चों के पास डिजिटल डिवाइस नहीं है उन्हें शिक्षा सेवकों की मदद से घर पर ही मार्गदर्शन दिए जाने की बात कही गई है। आपको बता दें, इसके लिए टाइम टेबल जारी किया गया है, जिसके तहत सत्रह जनवरी से डीडी Bihar पर क्लास छठी से आठवीं के लिए सुबह दस से ग्यारह, क्लास नौवीं दसवीं के लिए सुबह ग्यारह से सुबह दस से ग्यारह और कक्षा ग्यारहवीं से बारहवीं के लिए सुबह ग्यारह से बारह के बीच पढ़ाई होगी। साथ ही एक से पांचवीं तक के बच्चों को घरों पर ही शिक्षकों द्वारा मार्गदर्शन मिलने की बात कही गई है। शिक्षक नियोजन को लेकर विभाग ने जारी की गाइडलाइन। सूबे में तीसरी लहर का असर छठे चरण के शिक्षक नियोजन काउंसलिंग पर नहीं पड़ने वाला है। यह अपने निर्धारित समय सत्रह जनवरी से शुरू होने वाली है। हालांकि शिक्षा विभाग ने कुछ जरूरी गाइडलाइन जारी की है, जिसका पालन करने के साथ ही थर्ड राउंड की काउंसलिंग की जाएगी। गाइडलाइन के अनुसार काउंसलिंग केंद्रों का सैनिटाइजेशन, आवश्यकता आधारित मेडिकल टीम की प्रतिनियुक्ति, थर्मल स्कैनिंग, सैनिटाइजर और मास्क की व्यवस्था और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराना जरूरी होगा। साथ ही कोविड प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते हुए जिला शिक्षा पदाधिकारी को आदेश दिया गया है कि वो काउंसलिंग केंद्रों की संख्या का निर्धारण डीएम की सहमति से करेंगे, जिसकी सूचना एनआईसी की वेबसाइट पर प्रकाशित की जाएगी। साथ ही बड़े कमरों में काउंसलिंग कराने की प्राथमिकता देने को कहा गया है। पुलिस पर हमला करने वालों पर नामजद प्राथमिकी होगी दर्ज। राजधानी पटना में इन दिनों पुलिसकर्मियों की सुरक्षा को लेकर विशेष ध्यान रखा जा रहा है। इसके तहत पटना एसएसपी मानवजीत सिंह ढिल्लों ने विशेष आदेश जारी किया है, जिसके तहत पटना पुलिस पर हमला करने वालों के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज की जाएगी। इसके तहत अगर किसी अपराधी को पकड़ने या किसी मामले को सुलझाने के दौरान जो भी लोग पुलिस पर हमला करेंगे, उनके खिलाफ नामजद FIR होगा और सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस दौरान एसएसपी ने कहा है कि हमलावरों की पहचान मीडिया रिपोर्ट, सीसीटीवी और अन्य साधनों से पुलिस करेगी। साथ ही उन्होंने बताया है कि जिले में बड़ी छापेमारी, खासकर शराब तस्करों के खिलाफ रेड और पुलिस प्रशासन पर हमले से निपटने के लिए एक क्यूआरटी टीम का गठन किया जा रहा है, जिसमें 10 से 12 पुलिस जवान शामिल होंगे। शराबबंदी के मामलों से Patna HighCourt हुआ परेशान। Bihar सरकार द्वारा कड़े कानून और प्रावधानों के साथ शराबबंदी लागू किया गया है, लेकिन बड़ी संख्या में ये कानून तोड़ने वाले भी रोज मिल जाते हैं। ऐसे में कानून तोड़ने वाले लोगों की बड़ी संख्या हो गई है, जो कि Patna HighCourt पर अब बोझ बनती जा रही है। दरअसल शराबबंदी मामलों में हो रही लगातार गिरफ्तारी और फिर अभियुक्तों द्वारा जमानत की अर्जी देना, इन सारी प्रक्रिया में कोर्ट पर दबाव बढ़ता जा रहा है, जिससे कोर्ट के अन्य कामकाज बाधित हो रहे हैं। ऐसे में परेशान होकर Patna HighCourt ने सुप्रीम कोर्ट से गुहार लगाई है। इसके तहत सुप्रीम कोर्ट को बताया गया है कि राज्य में इक्कीस हजार छह सौ इकहत्तर अग्रिम और सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन नियमित जमानत याचिकाएं लंबित है और छत्तीस हजार चार सौ सोलह ताजा जमानत आवेदनों पर विचार किया जाना है, लेकिन जजों की कम संख्या मौजूद होने के कारण इन याचिकाओं के निपटारे में देरी हो रही है। CBSE ने जारी किया टर्म टू परीक्षा के लिए सैंपल पेपर। Bihar के वैसे बच्चे जो CBSE बोर्ड से दसवीं और बारहवीं पढ़ रहे हैं, उनके लिए ध्यान देने योग्य खबर है। CBSE ने मार्च अप्रैल में होने वाले दसवीं और बारहवीं बोर्ड के टर्म टू परीक्षा के लिए सैंपल पेपर जारी कर दिया है। बताते चले कि कोरोना काल में परीक्षा के लिए बच्चों की तैयारी बेहतर ढंग से हो, इसको लेकर के सैंपल पेपर मददगार साबित होने वाला है, क्योंकि इसके आधार पर ही टर्म टू परीक्षा में सवाल पूछे जाएंगे। इसके तहत दसवीं के टर्म टू की परीक्षा में गणित के कुल चौदह प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि तीन अलग अलग सेक्शन में बटे होंगे। वहीं गणित में केस स्टडी में आधारित सवाल पूछे जाएंगे। इसके अलावा अन्य विषयों के भी सैंपल पेपर उदाहरण के साथ जारी किए गए हैं, जिसकी प्रैक्टिस करके छात्र छात्राएं अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं। बताते चले कि विद्यार्थियों को लंबे समय से ही सैंपल पेपर जारी होने का इंतजार था। सम्राट अशोक के मुद्दे पर Sushil Modi है चिंतित। इन दिनों Bihar की राजनीति में सम्राट अशोक का मुद्दा गरमाया हुआ है, क्योंकि लगातार जदयू ये आरोप लगा रहे हैं कि प्रसिद्ध नाटककार की तरफ से सम्राट अशोक की तुलना औरंगजेब से की गई है। हालांकि अब खुद ही नाटककार ने सामने आकर इन बातों को सिरे से खारिज कर दिया है, लेकिन इन सब के बीच राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी को एक अलग डर सता रहा है। एनडीए के घटक दलों से इस मुद्दे पर बयानबाजी बंद करने की अपील की गई है। उन्होंने कहा है कि सम्राट अशोक राष्ट्रीय गौरव सम्राट पर विवादित टिप्पणी करने वाले लेखक भी सफाई दे चुके हैं। इसके बाद मामले का पटाक्षेप होना चाहिए। सम्राट अशोक पर आधारित उस पुरस्कृत नाटक में उनकी महानता की चर्चा भरी पड़ी है, औरंगजेब का कहीं जिक्र नहीं है, लेकिन दुर्भाग्यवश इस मुद्दे को तुल दिया जा रहा है। उनके एक इंटरव्यू को गलत ढंग से प्रसारित कर एनडीए को तोड़ने की कोशिश की गई है।
रणवीर सिंह की फिल्म ने सिनेमाघरों में पूरे किए तीन हफ्ते, इतनी हुई कमाई। रणवीर सिंह की फिल्म तिरासी ने सिनेमाघरों में तीन हफ्तों का सफर पूरा कर लिया है। इस दौरान 2021 की आखिरी बहुचर्चित रिलीज को कोरोना की चुनौतियों का सामना करना पड़ा, जिसका असर बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस पर भी देखा गया। तीसरे हफ्ते में तिरासी के कलेक्शंस में काफी गिरावट देखी गई और प्रतिदिन कलेक्शंस एक करोड़ से नीचे ही रहा। कबीर खान निर्देशित फिल्म सात जनवरी को तीसरे हफ्ते में दाखिल हुई थी, जिसके साथ इक्कीस दिनों का नेट कलेक्शन एक सौ एक दशमलव आठ तीन करोड़ हो गया। फिल्म ने सौ करोड़ का पड़ाव तीसरे वीकेंड में सत्रहवें दिन पार कर लिया था। वहीं ओवरसीज में फिल्म बीस दिनों साठ दशमलव एक छह करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर चुकी है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का फुल स्केड्यूल इस तारीख को होगा जारी। आईसीसी ने घोषणा कर दी है कि ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किए जाने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 के फुल स्केड्यूल को 21 जनवरी के दिन जारी किया जाएगा। वहीं इस वर्ल्ड कप में खेले जाने वाले मैचों के लिए टिकटों की बिक्री 7 फरवरी से शुरू कर दी जाएगी। बताते चले कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का ये आठवां सीजन होगा। इस साल आयोजित होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की शुरुआत 16 अक्टूबर से होगी और इसका समाधान 13 नवंबर को किया जाएगा। इस टूर्नामेंट में कुल 45 मुकाबले खेले जाएंगे और इन्हें सात वेन्यू पर आयोजित किया जाएगा, जिनमें से L Adelaide, Brisbane, Geelong, Hobart, Melbourne, Perth और सिडनी में सभी 45 मैचों की मेजबानी की जाएगी, जबकि फाइनल 13 नवंबर 2022 को एमसीजी में आयोजित किया जाएगा। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है अनिल कुमार, नेहा कुमारी, दीपक राव, शंकर मुखिया, प्रेम कुमार, मोहम्मद इम्तियाज, शकील रजा, संजय कुमार, खुशबू कुमारी, जी के ट्रिक्स, प्रिंस यादव। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार आपके जिले के सरकारी अस्पतालों में कोरोना जांच की व्यवस्था चल रही है या नहीं? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।